नमस्कार, आप सभी का स्वागत है जेके newspoint पर और मैं हूं आपके साथ आपकी मेजबान प्रियंका चौधरी। और अभी आपके साथ एक update साझा करूं तो शहर के तालाब खटिका इलाके में दुपट्टों की होलसेल की एक व्यक्ति दुकान करता है और उसकी दुकान में चोरी जैसी वारदात को अंजाम दिया गया है, और वो भी तब जब वे व्यक्ति Namaz अदा करने के लिए अपनी दुकान जो है छोड़कर गया था। देखिए, कोई इंसान अपनी रूटीन से Namaz अदा करने के लिए दरगाह जा रहा है और जैसे वो वापस लौटता है तो क्या देखता है कि उसकी दुकान में चोरी हो चुकी है। एक साधारण सा व्यक्ति एक दुपट्टों की होलसेल की दुकान चलाता है और किसी ने उसकी दुकान पर इस वारदात को अंजाम दिया है। वहीं पर पीर मिट्ठा पुलिस मामले की जांच कर रही है और वहीं पर जज्जर कोटली थाना के अंतर्गत मनवाल में चोरों ने भी एक घर में घुसकर वहां पर लाखों रुपए की नकदी पर हाथ साफ किया है और उसके अलावा कुछ सामान और भी चुरा लिया है। देखिए, जिक्र करूं तो एक व्यक्ति अपनी दुकान थोड़ी देर के लिए, ज्यादा भी नहीं, सिर्फ थोड़ी देर के लिए Namaz अदा करने के लिए जाता है और वापस में आके क्या देखता है कि उसकी दुकान से सामान चोरी है। और बहुत अजीब बात है ये, खासतौर पे उन व्यक्तियों ने जिन्होंने इस वारदात को अंजाम दिया। बहरहाल पुलिस द्वारा मामले की जांच की जा रही है और ऐसा नहीं है कि वे व्यक्ति पकड़े नहीं जाएंगे, वो जरूर पकड़े जाएंगे। तालाब खटिका में हुई इस चोरी की घटना के बारे में जब वहां पर फारूक दुपट्टा हाउस के मालिक फारूक अहमद के अनुसार बताया गया तो उन्होंने कहा कि दुकान छोड़कर वे मस्जिद में Namaz पढ़ने के लिए गए थे। जब वापस लौटे तो देखा कि दुकान के गल्ले में रखे 3 लाख रुपए चोरी हो गए थे। देखिए, एक व्यक्ति की मेहनत की रोजी रोटी है और किसी ने अचानक से एक दिन आकर उस मेहनत पर हाथ साफ कर दिया, और वो भी तब जब वो व्यक्ति Namaz अदा करने के लिए गया हुआ था। किसी ने गल्ले का ताला तोड़कर इस वारदात को अंजाम दिया है। उनकी दुकान के बाहर सड़क किनारे कुछ लोग रेहड़ी जरूर लगाते हैं और वह उन्हें दुकान के खाली होने की बात जो थे वो कर रहे थे। वहीं पर फारूक ने बताया है कि दुकान में उनकी बीते कुछ दिन पहले ही सेल पड़ी हुई थी और उन्हें व्यापारी को देने के लिए वो पैसे जो थे वो रखे थे। देखिए, उस व्यक्ति ने भी अपनी जमा पूंजी जो है वो कलेक्ट करके एक ड्रॉर में रखी ताकि आने वाले समय में अपना बकाया या फिर नई वैरायटी जो शॉप में लानी है उससे संबंधित उन्होंने पैसे रखे थे और ये चोरी की घटना को वहां पर अंजाम दिया गया। और चोरी की घटना की जानकारी जो है पीर मिट्ठा पुलिस को जो है फिलहाल दे दी गई है और पुलिस विभाग के द्वारा हर पहलू को खंगाला जा रहा है, हर पूरे मामले की जो जांच पड़ताल है वही की, की जा रही है। वहीं पर जैसे मैंने आपसे झज्जर कोटली का भी मामला साझा किया है, इसके साथ ही झज्जर कोटली के डंसाल के गांव सुहानू में भी रहने वाले सुखराम के घर में चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया है और वारदात के समय घर के सदस्य किसी काम के सिलसिले में बाहर गए हुए थे। देखिए, jammukashmir में क्राइम के सिलसिले बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में आप सभी व्यक्तियों को चाहिए कि आप सब अपनी हिफाजत ज़रूर करें, अपने सामान की हिफाजत ज़रूर करें, खासतौर पर तब जब आपको अनावश्यक अपने घर से कहीं बाहर जाना पड़ रहा है तो अपने घर में देखभाल के लिए किसी न किसी को ज़रूर छोड़कर जाएं, ताकि वापस जब आप लौटे तो आपको अपना सारा सामान जो है सही हालत में मिले। ऐसे नहीं कि जिस तरीके से ये व्यक्ति जो हैं, दो मामले यहाँ पर हैं, एक व्यक्ति जो अपने परिवार के साथ जब घर से बाहर गए और उनके घर में चोरी हो गई, और एक वो जो Namaz अदा करने के लिए भगवान को हाजिर नाजिर होने के लिए गए और क्या देखते हैं कि वापस आके उनके 3 लाख रुपए जो हैं वो चोरी हो चुके हैं। और इस घटना में पुलिस विभाग की अगर बात करूँ तो काफ़ी संजीदगी से कार्य किया जा रहा है और उन चोरों को पकड़ने के लिए हर पहलू को खंगाला भी जा रहा है। आप सबसे इतना ही अनुरोध करूंगी कि आप चौकसी बरकरार रखें और अपनी हिफाजत ज़रूर करें, अपने परिवार की हिफाजत ज़रूर करें, सोसाइटी की हिफाजत में एक छोटा सा कंट्रीब्यूशन आपका ज़रूर रहेगा। फिलहाल इस update के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, ऐसी कुछ और अपडेट्स लेकर आप सबके समक्ष में आती रहूंगी और आप हर एक ताज़ी update के लिए JK newspoint के साथ बने रहिए, हमें ऐसे ही प्यार और सपोर्ट देते रहिए और थैंक यू सो मच।